Namskar Dosto, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Exam Tablet में। दोस्तों, Jharkhand में एएनएम और जीएनएम का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था, तो यहाँ पे इसका सेकेंड राउंड का काउंसलिंग आपका कंप्लीट हो चुका है और सेकेंड राउंड का काउंसलिंग का जो सीट अलॉटमेंट लेटर है ये आज आपका जारी होगा। और जो आपके बीएससी नर्सिंग का जो यहाँ पे सीट अलॉटमेंट लेटर है सेकेंड राउंड का, तो ये भी आपको आज ही जारी होंगे 11 अक्टूबर 2023 को। दोस्तों, यहाँ पे जब आपका सीट अलॉटमेंट लेटर जारी होगा उससे पहले आपका सीट अलॉटमेंट लिस्ट जारी होगा और सीट अलॉटमेंट लिस्ट आपको यहाँ पे जो डाउनलोड वाला सेक्शन है यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको सीट अलॉटमेंट लिस्ट पहले जारी होगा और उसके बाद फिर आपको सीट अलॉटमेंट लेटर जारी होगा। सीट अलॉटमेंट लेटर आप डाउनलोड कैसे करेंगे, तो आपको यहाँ पे जो देखिए click here for all online counselling 2023 है। जब आपका ये सीट अलॉटमेंट लेटर जारी हो चुका होगा, मतलब सीट अलॉटमेंट लिस्ट के जारी होने के बाद, तो यहाँ पे देखिए online counselling for A N M slash G N M, अगर आप ए एन एम में सेकेंड राउंड का काउंसलिंग किए थे तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। और बीएससी नर्सिंग या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग में आपने अप्लाई किया था सेकेंड राउंड का काउंसलिंग के लिए तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। और देखिए क्लिक करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जो आपको पेज ओपन होगा तो यहाँ पे देखिए साइन इन का ऑप्शन आएगा और इसी साइन इन में आपको लॉगिन आईडी, फिर पासवर्ड और फिर कैप्चा आपको इंटर करके यहाँ पे साइन इन करना है। और जैसे ही आप साइन इन करेंगे तो आपको एक पेज फिर से ओपन होगा और वहाँ पे आपको डैशबोर्ड में आपको मिलेगा सीट अलॉटमेंट स्टेटस, और वहाँ से आप अपना जो सीट अलॉटमेंट लेटर है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और उसमें पूरी डिटेल्स में आपकी दी हुई रहेगी कि आपको एडमिशन के लिए आपको एडमिशन के लिए क्या-क्या लेके जाने हैं, आपका जहाँ पे सीट अलॉट हुआ है उसी कॉलेज में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा और वहाँ आपका जो एडमिशन है वो भी आपका होगा। देखिए एडमिशन के वक्त आपके जितने डॉक्यूमेंट्स हैं ये सारे के सारे जमा ले लिए जाते हैं, तो आपको यहाँ पे सभी के सभी ओरिजिनल्स आपको लेके जाने पड़ेंगे। दोस्तों अब बात करते हैं कि जो आपका थर्ड राउंड का काउंसलिंग है ये कब से स्टार्ट होगा। तो देखिए थर्ड राउंड का काउंसलिंग जो है ये आपका 20 अक्टूबर 2023 से स्टार्ट होगा और 25 अक्टूबर 2023 तक चलेगा। और इसी थर्ड राउंड के काउंसलिंग में अदर स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो जो अदर स्टेट्स के कैंडिडेट हैं वो थर्ड राउंड में ज़रूर अप्लाई करें, उनको सीट मिलने के सबसे ज़्यादा चांसेस थर्ड राउंड के काउंसलिंग में है, क्योंकि फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में उनको सीट नहीं मिला, सेकंड राउंड में वे अप्लाई नहीं कर पाए और नहीं करने दिया जा रहा था। और यहाँ पे आपका जो थर्ड राउंड का काउंसलिंग है यहाँ पे आपको चांस मिलेगा जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं।
दोस्तों, अब बात करते हैं कि वैसे कैंडिडेट अब क्या करेंगे जिनका 48 से कम मार्क्स हैं। तो देखिए, जो 48 से जिनका कम मार्क्स हैं उनके लिए एक बेहतर ऑप्शन है कि आप अच्छे तरीके से फिर से प्रिपरेशन करें और प्रिपरेशन अभी से आप स्टार्ट कीजिए, क्योंकि जब एग्ज़ाम आपके सामने आ जाते हैं तब आप प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं, तो ऐसे में आपका तैयारी जो होगा वो अच्छा नहीं होगा। और ऐसे में अगर आप कुछ भी पढ़ के भी अगर आप एग्ज़ाम देने जाते हैं तो आप एग्ज़ामिनेशन हॉल में सिर्फ और सिर्फ कंफ्यूजन कीजिएगा कि ये ऑप्शन सही है या ये ऑप्शन सही है, इस तरह के आपके कंफ्यूजन होंगे। इसलिए तैयारी के लिए सबसे बेस्ट रहता है कि आप किसी भी सिलेबस को जिसको आप कवर करने वाले हैं उसको आप बार-बार पढ़ें, बार-बार रिवीजन करें। अच्छे तरीके से सिलेबस कंप्लीट करने के बाद आप उसका रिवीजन करें। तो आप देखिए, अगर आप हमारे ऑनलाइन पेड कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर double nine double five double eight one six four nine पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं।